सर हवा चल रही है।
अरे तो बता कह रहे हो, काटो लाइट, काटो जल्दी।
सर लेकिन ज़्यादा हवा नहीं चल रही, सिर्फ पत्ते हिल रहे हैं धीरे धीरे।
तो क्या हुआ, लाइट काटो। पत्ते हिल रहे हैं ना, हिल रहे हैं पत्ते, मतलब हवा चल रही है, लाइट काटो।
सर गांव की काटना है कि शहर की काटना है?
अरे भाई अब तुम्हें भी बताना पड़ेगा, मतलब थोड़ा सा भी हवा चले कहीं पत्ते हिले तो गांव की ही पहले लाइट काटी जाती है, शहर की काटोगे तो लोग कॉल करने लगेंगे, लोग शिकायत कर देते हैं ऊपर जाके, इसलिए पहले गांव की काटो।
सर लेकिन बहुत कम हवा चल रही है, क्या पावर कट करना उचित रहेगा?
देखो भाई, बिजली विभाग में काम करने के कुछ रूल्स होते हैं, कुछ नियम होते हैं। जैसे भी थोड़ा सा भी बहाना मिले तो तुरंत पावर कट करके हमें बिजली बचाना है। हमें सिर्फ बहाना मिलना चाहिए, हमसे मतलब नहीं तेज हवा चल रही कि धीमी हवा चल रही है, हमें सिर्फ हवा चल रही है, मतलब ये है, यहाँ चल रही है या कहीं चल रही है हमसे मतलब वहाँ चल रही हो तो लाइट कट होगी, यहाँ चल रही तो लाइट कट होगी। मतलब थोड़ा सा भी पत्ता हिले तो आपको पहले लाइट कट करना है। हो सकता है यहाँ हवा धीमा चल रही ना, हो सकता है गाँव में ज़्यादा हवा चल रही हो, और गाँव में हवा कम चल रही तो वो सोचेंगे कि यहाँ हवा ज़्यादा चल रही इसलिए लाइट कट हो गई, इसलिए हम लोग लाइट कट कर सकते हैं, पावर हमको कट करना है। देखो तुम नए नए हो ना, इसीलिए हम तुम्हें सारे रूल्स और नियम बता रहे हैं, ध्यान से सुनो। देखो भाई, सबसे पहले तुम्हें गांव की लाइट कट करना है। थोड़ा सा भी हवा चले, थोड़ा सा भी पत्ते हिले, तुम्हें महसूस हो कि हवा चलने वाली है ना, तो एक घंटे पहले ही लाइट गांव की कट कर देना, लेकिन शहर की कट नहीं करना है। थोड़ा सा भी बारिश का संभावना हो, थोड़ा सा भी बूंदाबांदी हो, तुम्हें सबसे पहले गांव की लाइट कट करना है, शहर की कट नहीं करना है। शहर में जब बहुत बड़ा तूफान आए या बहुत ज्यादा बारिश हो तभी लाइट कट करना है। हमें पावर कट करके बिजली बचाना है, हमें खर्च नहीं करना है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, अपना मोबाइल हमेशा साइलेंट रखना है और अपने जेब से दूर रखना है, क्योंकि तुम्हें इतना कॉल आएंगे ना, इतना कॉल आएंगे जब पावर कट करोगे ना तो परेशान हो जाएगी। इसलिए मोबाइल हमेशा साइलेंट रखना है, फोन उसी का उठाना है जो अपने विभाग का आदमी हो, जो अपने विभाग का व्यक्ति हो, पर्सन हो। थोड़ा सा हवा चले लाइट कट होना चाहिए, थोड़ा सा बूंदाबांदी हो लाइट कट होना चाहिए। इंडिया पाकिस्तान का मैच हो दिन भर लाइट कट होना चाहिए जब तक मैच खत्म ना हो जाए। जब इंपॉर्टेंट दिन हो उस दिन लाइट कट होना चाहिए। शादियों में जो लगन बहुत तेज हो, जिस दिन बहुत ज्यादा शादी हो उस दिन लाइट तो कटना ही कटना, उस दिन कट होना चाहिए। कोशिश ये करना है कि शहर की लाइट कम से कम कट हो, कम से कम पावर कट हो, और गांव की लाइट ज्यादा से ज्यादा पावर कट हो।
ठीक है सर, कोई बात नहीं, सीख लेंगे धीरे धीरे। लेकिन सर एक बात बताइए, जब हम गांव जाते हैं ना रीडिंग के लिए, मीटर चेक करने, तो सर लोग बिल बहुत कम कराते हैं, उसका कुछ बताइए ना उपाय।
देखो यार, इसका कुछ उपाय नहीं है। लोगों का काम है कहना कि सर बिल बहुत आ रहा हो कहेंगे, लेकिन हमारा क्या काम है कि कहना कि सर हमारे हाथ में कुछ नहीं है, ये ऑटोमेटिक आता है। और हाँ, कुछ लोग तुम्हें पैसा भी ऑफर करेंगे इसलिए कि उनका बिजली बिल कम आए अगले महीने से, लेकिन एक बात ध्यान देना, कभी भी पिछले महीने से बिल अगले महीने का कम नहीं आना चाहिए। अगर इस महीने पाँच सौ तो अगले महीने साढ़े पाँच सौ होना चाहिए। हाँ, वो बात भले ही चाहे इस महीने सर्दी हो, अगले महीने गर्मी आ जाए, मौसम चेंज हो जाए, टीवी कूलर पंखा चले जाना चाहिए, लेकिन बिजली बिल नहीं कम आना चाहिए। एक बात ध्यान देना। और जब भी बिल वसूलने जाओगे तो ये बात भी ध्यान देना, गरीब आदमी के पास बिल बचना नहीं चाहिए। गरीब आदमी से जरूर पैसा तुमको लेके आना है। अगर गरीब आदमी का दो हजार चार हजार भी पड़ा ना तो उसकी लाइट कट कर देना और पैसा लेकर के आना। यदि अगर बड़ा आदमी है, अच्छा घर उसका बना है, तुम्हें दिख रहा है कि ये अच्छा आदमी है, भले ही उसका पचास हजार चाहे लाख रुपया भी बिल पड़ा हो ना, तो उससे पैसा नहीं लेना है, उससे सिर्फ नोटिस दे के चले आना है, क्योंकि वो शिकायत कर सकता है। लेकिन गरीब आदमी का पाँच सौ भी बिल पड़ा हो ना तो उसके लाइट कट करके सीधे चले आना है, उससे बोलो बिजली बिल भरे। गरीब आदमी के पास बिल्कुल भी बिजली बिल बकाया नहीं होना चाहिए, उसका बिजली बिल जमा होना चाहिए। अगर वो नहीं जमा करता है तो उसका बिजली काट दो, कनेक्शन उसका काट दो, उसे बोलो अंधेरे में रहे, लेकिन बड़े आदमी को तंग नहीं करना है।
यही ये कुछ नियम है, कुछ रूल्स हैं बिजली विभाग में काम करने के। आगे चल के तुम्हें धीरे धीरे और बताएंगे, समय के साथ धीरे धीरे और सिखाते जाएंगे।